तो हम लोग आज पढ़ेंगे टाइम वन वर्क चाटर आडी शर्मा बोक में से एकसाइज 11.1 फॉर्स कोश्टन देखते है फॉर्स कोश्टन क्या है राकेश कान डू पीस ऑफ वर्क इन 20 डेज राकेश जो एक काम को 20 डेज में खतम कर लेता है how much work can he do in 4 days कम को चारोच क्रेगा तो टेंट कितना कर रहे है राकेश देंगे लेसे काम हो गाण कर लेक होगा और लेटेंटि इनट न कहीं और यंटॉ 4 days that is equals to 1 by 20 work okay so 4 day में कितना काम हुआ 1 by 5 work हुआ okay so let's move to the next question of this exercise 11.1 so next question क्या है next question है रोहन केंट 1 by 3rd of painting in 6 days रोहन जो है 1 by 3rd कोई पेंटिंग का 6 days में खतम कर ले रहा है तो how many days will he take to complete the painting तो complete करने में पेंटिंग कितना टाइम लएगा तो हमको पता है solution करते है solution है question number two ka solution है ठीक है so रोहन का टिक तो हमते क्या पूचा क्या हम पूचा क्या है days कितना ले रहा है मतलब time कितना ले रहा है तो complete the painting हमके लिखेंगे time taken by रोहन time taken by taken by रोहन to do to do 1 by 3rd of painting 1 by 3rd कर रहा है 1 by 3rd of painting 1 by 3rd of painting is equals to 6 days मतलब कि 1 by 3rd painting ले रहा है 1 by 3rd painting कर रहा है 6 days ले रहा है तो हमसे पूचा क्या है कि therefore time taken by रोहन taken by रोहन to complete the painting okay so time taken by रोहन to complete the painting so 1 by 3rd painting कर रहा है कितना time ले रहा है 6 days ले रहा है तो पूरा complete painting पूरा complete करने में कितना ना लेगा इससे कुछ नहीं तो 1 complete है यहां भी कुछ नहीं है तो 1 पूरा complete करने में कितना time लेगा 1 complete करने में लेगा 6 को उधर ले जाएंगे 6 तीजा कितना होता है 18 18 days लेगेगा एक पूरा painting मतलब कि अगर painting को तीन पार्ट में डिवाइड किया जाए तो उसमें से एक पार्ट जो है क्या लिखेंगे है 123 तो एक पार्ट जो है 1 by 3 part वह 6 days में complete कर रहा है अगर एक यह 6 दिन में complete कर रहा है तो दूसरा भी 6 दिन में करेंगा आणिल आत्यों क्या है अनिल कंड़ में 설वत कॉफार में अनिल बॉद हर भी 6 द यह 6 डिन ता वाइड द में मन निकाला क्या थाव उल्हिग के टाहिं भार में इंन अ впर छнем में इन जो है कि कि साथ हमों को निकाला के तो ऑन को निकाल भाइड मतलं है कितना काम कर रहा है फास दि व्यंहों काम कर रहा है one by five और सेम चीज व्यार्ग डन भाई दन बाई अंकुर हो डिशोट टोंपाप दन वाया अंकूरिन वाँ फोल डो ही दो टोटल वरक दें कितना हुआ total work done work done in one day total work done कितना हुआ 1 by 5 plus 1 by 4 that is equals to 20 4 plus 5 that is equals to 9 by 20 तो work done कितना हुआ एक दिन में 9 by 20 तो time taken कितना हुआ work done कितना हुआ time taken कितना हुआ time taken by both of them both of them that is equals to अब एक दिन में 9 by 20 काम हो रहा है तो total time कितना हुआ total time होगा 20 by 9 20 by 9 आपका answer आएगा I hope you understood the question number third of this exercise 11.1 okay